नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Digital Seva Gujarat चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम स्पर्श पेंशनर का लाइफ सर्टिफिकेट यानी कि jeevan praman patra kaise banaye वो देखेंगे। jeevan praman patra के लिए एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है तो अपने लैपटॉप में इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करें और गूगल में जीवन प्रमाण सर्च करें और गूगल में सबसे पहली जो जीवन प्रमाण की वेबसाइट सर्च में आती है तो उस पर क्लिक करें। अब वेबसाइट ओपन होने के बाद ऊपर के मेनू में डाउनलोड पर क्लिक करें। अब राइट साइड के स्क्रॉल बार को नीचे करें। अब आप देख सकते हैं कि jeevan praman software चलाने के लिए हमारे लैपटॉप में कौन सा विंडो और सॉफ्टवेयर सपोर्टेबल है वो देख सकते हैं। अगर मोबाइल में इंस्टॉल करना है तो कौन सा एंड्रॉइड वर्जन से ऊपर का चाहिए वो देख सकते हैं। नीचे सिस्टम की क्या रिक्वायरमेंट है वो सब पढ़ सकते हैं, जिससे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल में कोई दिक्कत न आए। अब ईमेल के बॉक्स में अपना रेगुलर ईमेल दर्ज करें जिससे ओटीपी ईमेल में जाएगा। नीचे के बॉक्स में ऊपर दिया गया कैप्चा कोड दर्ज करें। I agree to download button पर क्लिक करें जिससे ईमेल में ओटीपी जाएगा। अब हम अपना ईमेल बॉक्स ओपन करेंगे। आप उसमें आया हुआ ओटीपी देख सकते हैं। अब हम उस ओटीपी को कॉपी कर लेंगे और ओटीपी कंफर्मेशन में दर्ज करके सबमिट के बटन पर क्लिक कर देंगे। आपके सामने अब लैपटॉप में इंस्टॉल करने का सॉफ्टवेयर और मोबाइल में इंस्टॉल करने के सॉफ्टवेयर दिखेंगे। आपको जो भी सॉफ्टवेयर चाहिए उसकी लिंक पर क्लिक कर दे। हमें लैपटॉप के लिए चाहिए तो ऊपर की लिंक पर क्लिक करेंगे। लिंक पर क्लिक करते ही आपको मैसेज दिखने को मिलेगा कि लिंक आपके रजिस्टर ईमेल में भेज दी गई है। अब आप अपना ईमेल बॉक्स ओपन करें, उसमें आपको दो लिंक्स दिखाई देगी। आप दोनों में से कोई भी लिंक पर क्लिक करके जीवन प्रमाण का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर डाउनलोड होता हुआ देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो चुका है। अब सॉफ्टवेयर पे राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर ले जिप फाइल में से। अब सॉफ्टवेयर बाहर आ जाएगा। फोल्डर ओपन करके जीवन प्रमाण इंस्टॉलर की फाइल पे राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके ही इंस्टॉल करें और सेटअप को पूरा करें।
तो अब हमें लैपटॉप में फिंगरप्रिंट डिवाइस को कनेक्ट कर लेना है और jeevan praman software को ओपन कर लेना है, जिसमें पहले ऑपरेटर की डिटेल यानी कि हमारी डिटेल अपडेट करनी है। तो सबसे पहले हम अपना आधार कार्ड नंबर दर्ज करेंगे, फिर नीचे बॉक्स में मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे और उसके नीचे अपना ईमेल एड्रेस दर्ज करेंगे और नीचे जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब अपने मोबाइल में ओटीपी आएगा, उसे दर्ज करें और सबमिट कर दे। आगे के ऑप्शन में हमें ऑपरेटर नेम यानी कि हमारा नाम आधार कार्ड के मुताबिक लिखना है। नीचे चेक बॉक्स में क्लिक करें और अपना फिंगरप्रिंट स्कैन करें। अब जो डिटेल आएगी वो सारी हमें पेंशनर की भरनी है। पहले पेंशनर का आधार कार्ड नंबर दर्ज करें, फिर उनका मोबाइल नंबर दर्ज करें, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करें। अब पेंशनर के मोबाइल में आया हुआ ओटीपी दर्ज करें। अब हम देख सकते हैं कि जो रेगुलर पेंशनर है उनकी डिटेल इस तरह पूरी भरी हुई आएगी। बस हमें नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे बढ़ना है। लेकिन हम स्पर्श के नए पेंशनर का लाइफ सर्टिफिकेट बना रहे हैं तो ऊपर हम ऐड न्यू पेंशनर पीपीओ पर क्लिक करेंगे। नीचे आया हुआ नाम वही रहने देना है। अब टाइप ऑफ पेंशन में हमें सर्विस सिलेक्ट करना है, ऑर्गेनाइजेशन में सेंट्रल गवर्नमेंट सिलेक्ट करना है, सेक्शनिंग अथॉरिटी में डिफेंस पीसीडीएपी इलाहाबाद सिलेक्ट करें, डिस्बर्सिंग एजेंसी में स्पर्श पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद करें, एजेंसी में Sparsh PCDA pension Allahabad select करें, नीचे के बॉक्स में स्पर्श का पीपीओ नंबर दर्ज करें और नीचे पेंशनर का अकाउंट नंबर दर्ज करें जिसमें पेंशन आ रहा है और नेक्स्ट पर क्लिक करें। आपको दो ऑप्शन दिखेंगे जिसमें कस्टमर को पूछना है आपने दूसरी शादी की है, यस या नो, आपने फिर से जॉब चालू की है, यस या नो, और फिर नेक्स्ट कर देना है। अब आपके सामने सारी भरी हुई डिटेल दिखेगी, बस उसे वेरीफाई करें और नीचे के दोनों चेक बॉक्स में क्लिक करके सबमिट पर क्लिक करें। अब आपको यस पर क्लिक कर देना है और नीचे बायोमेट्रिक स्कैन पर क्लिक करना है।
ऊपर के चेक बॉक्स में क्लिक करें और बायोमेट्रिक पे क्लिक करें और कस्टमर की फिंगर स्कैन करें। फिंगर मैच होते ही जीवन प्रमाण पत्र आपके सामने होगा, बस उसे प्रिंट करके कस्टमर को दे दे। तो दोस्तों, आपने पूरे वीडियो में जीवन प्रमाण पत्र बनाने की प्रोसेस देखी। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।